महराज गंजली के छहटे बार सांसत बने पंकर चोधरी को मोधी मंत्री मंडल में राज्च्य मंद्री का सपत मिलने के बार महराज गंज में जस्न का महल भाजपा कारकर्ता धोल नगारे संग अबीर गुलाल खेल कारकरताओं द्वारा धोल नगारे और पटाका फोर्तेगा वीडियो महराज गंज लोग सभा छेत्र से भारती जंता पार्टी के सांसत पंकर चौधरी को प्रधान मंतिर नरिंद मोदी ने अपने केंद्री मंत्री मंदल में सामिल करते हुए उन्हें राज मंत्री का प्रभा वांचर के कई लाकों में जस्न का मोहल दिखाई दिया पटाके पोर्त धोल नगारू के साथ एक दूसरे को मिठाईया खिला कर बिजेपी कारकरताओं ने मोदी सरकार के समन्थन में चंकर नारिवाजी की कारकरताओं का कहना है कि पंकर चौधरी को एक सांसत के रूब में क पिछड़े वर्ग के कुर्मी बिरादरी से आते हैं 1989 में गोरग पूर नगर निगम पारसत के रूप में अपना राज नैतिक सफर सुरू करने वाले पंकच सभी वर्गों और बिरादरी को एक साथ लेकर चलनने के लिए जाने जाते हैं इसीकर नतीजा है कि 10 वी लोग सभ चुनाव जीत कर संसत में पहुंचे थे जिसके बाद से अटकली लगाई जाने लगी थी कि उन्हें केंद्री मंदल में भी सामिल किया जाएगा मैं माननी देश के प्रधान मंत्री को प्रदेश के मुख मंत्री को प्रदेश के नित्युतों देश के नित्युत को बढ़ाई देता हूँ कि पूरे देश में आज खुसी का माहौल है और महराज गन के सांसद लोकप्री सांसद आदनी पंकत चोधरी को राजमंतरी बनाये जाने से पूरे पर्वांचल, पूरे देश का विकास होगा आज हम देश को आजाद होने के बाद पहली बार महराज गैजि लोग सबा में इस तरह का माहूल हुआ है खुशी का माहूल मिला है कि जो देश के राजमंतरी के तोर पे उन्होंने जो सबत लिया है इससे हम भारती यंता पार्डी के कार करता बहुत खुस हैं बहुत गदगद हैं इसलिए देश के नितित को परदेश के नितित को बधाई देना चाहता हूँ